जब 10-10 लाख में सीट बिकेगा तो भाई कटअप तो हाई जाएगा ही। आंसर की रिजल्ट कब तक आएगा? फाइनली एमटीएस 2024 वैकेंसी की ज्वाइनिंग कब तक हो जाएगी? रिजल्ट आने के बाद क्या-क्या प्रोसेस होता है, मेडिकल में क्या होता है, डॉक्यूमेंटेशन में क्या होता है, कट ऑफ आपको कैसे देखने को मिलते हैं। जय हिंद दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूं कि सभी ठीक-ठाक ही होंगे। एमटीएस 2024-25 इस वैकेंसी का एग्जामिनेशन हो चुका है। अब आप लोग न्यूज देखे होंगे, बिहार पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में 10-10 लाखों में सेटिंग हुई थी सीट बिकने के लिए, लेकिन वहां पे जो है छापामारी हुआ, एडमिनिस्ट्रेटिव रीजनों से जो है उस सेंटर का एग्जाम कैंसिल किया गया और फिर से जो है 19 तारीख को एग्जाम हो चुका है। अब ये जो मामला हुआ, इस मामला से कहीं ना कहीं बच्चों में एक संशय का विषय बन गया है। और ये संशय का विषय क्या है कि Cutoff High जाएगी, क्योंकि कहीं ना कहीं पेपर एक जगह आउट हो गया। अब वो बच्चे कह रहे हैं कि वो तो एक ऐसा सेंटर है जो पकड़ा गया, कुछ ऐसे भी सेंटर हो गए जो धराए ही नहीं होंगे, तो क्या होगा, क्या Cutoff High जाएगी।
कुछ इस प्रकार।
तो इसको समझेंगे हम लोग क्या हो सकता है इसका। सबसे पहले आंसर की रिजल्ट और ज्वाइनिंग कब तक होगी। आंसर की आपकी जो है 25 से 27 के बीच में आ जाएगी। रिजल्ट जो है आपके आंसर की आने के कुछ दिन बाद आ जाएगा, मतलब 10 से 15 दिन बाद आपकी रिजल्ट आ जाएगी, लेकिन वो आपकी रियल रिजल्ट नहीं होगी। आपका एमटीएस वाले तो शॉर्ट लिस्टेड हो जाएंगे, लेकिन हवलदार पोस्ट जो है फिजिकल के लिए शॉर्ट लिस्टेड होंगे। और ये प्रोसेस लंबा चलेगा, एक डेढ़ मंथ प्रोसेस चलेगा। फिर आपको जो है मार्च के अराउंड जो है सभी लोगों की ज्वाइनिंग करा दी जाएगी। मतलब कि आपके पास 2 से 3 मंथ का समय है, 3 मंथ में जो है आपकी फाइनली ज्वाइनिंग हो जाएगी। मतलब आप जिस नौकरी की तैयारी में लगे हुए हो वो आप नौकरी ले लोगे। ये आपका फुल प्रोसेस रहा। अब बीच बीच में कब क्या होगा ये भी हम बात करेंगे। अब देखो, जो ये आपका 10-10 लाख में पोस्ट बिका है, इसका क्या सीन रहने वाला है? ये कहीं ना कहीं आपकी कटअप बढ़ा देगी, बिल्कुल बढ़ा देगी। अब जिस हिसाब से एडमिनिस्ट्रेशन लगा हुआ है, पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में पकड़ा गया है, अगर वाकई में वो एक, एक सेंटर होगा तो, तो अच्छी बात है, वहाँ से तो तब तो ठीक है, मतलब Cutoff वगैरह हाई नहीं जाएगा। लेकिन अगर ऐसे ऐसे सेंटर्स हर स्टेट में कुछ कुछ हो जाए, चाहे बिहार में ही 10 गो सेंटर हो जाए, तो दसों सेंटर जो है आपका पूरा रिजल्ट ले लेगा। बात समझ रहे हो? अब जो पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में जो एग्जाम हुआ है जिस सेंटर पे, वो एक ही दिन का ना एग्जाम कैंसिल हुआ है, उसके पहले भी तो एग्जाम कराया होगा, तो क्या भरोसा कि वो किया ना हो। लेकिन उसके जांच में जो है लोग लगे हुए हैं, एडमिनिस्ट्रेशन लगा हुआ है उसके जांच में, तो कोई ना कोई उसका रिजल्ट जरूर आएगा। ऐसा कुछ होगा नहीं तभी जो है पीछे वाली जितनी सारी एग्जाम हुआ है जिस डेट पे, उसको कैंसिल नहीं किया गया है। तो आपको पॉजिटिव रहना है और ये मान के चलना है कि ऐसा कुछ कहीं नहीं हुआ है, क्योंकि आप ऐसे भी मानोगे, सोचोगे कि अरे यार ऐसे ऐसे हुआ होगा 10-12 सेंटर में, तो आपका दिमाग ही खराब होगा। ठीक, पहली बात तो अपना दिमाग खराब नहीं करना है, अच्छी खासी ज़िंदगी है, जिए और एग्जाम को दे ही लिए, अपना काम कर ही दिए। अब जो है काम है एसएससी का कि आपका रिजल्ट कैसे देता है, क्या क्या कराता है। तो ये हो गई। कट ऑफ आपकी हाई नहीं जाने की संभावना है, जो पिछली बार कट ऑफ आपको देखने को मिली थी वही रहेगी। 35 से 40 45 के अराउंड अगर आप क्वेश्चन सही कर रहे हो, मिनिमम 35 मैक्सिमम 50 हो करो, कोई इशू नहीं है सेकेंड सेशन का, तो आपकी रिजल्ट होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। अब आपकी रिजल्ट जो है, आपकी कट ऑफ जो है तीन चार तरह से बनती है। अब रिजल्ट तो मैंने बता दिया कि एमटीएस का अलग से आता है, हवलदार का अलग से आता है, फिर हवलदार लोगों का फिजिकल कंप्लीट हो जाता है, फिर जो है आपकी रिजल्ट सबकी आती है। अब एमटीएस में भी दो तरह का रिजल्ट आता है, एक 18 से 25 एज ग्रुप, एक 18 से 27 एज ग्रुप, दो तरह के रिजल्ट देखने को मिलता है। ठीक, कट ऑफ भी आपको ऐसे रिजल्ट आ गया। रिजल्ट के बाद एमटीएस वाले जो है आराम से अस्थिर हो जाएंगे। हवलदार के लिए फिजिकल चलेगी, आपको जो है फिजिकल पे बुलाया जाएगा, फिजिकल के लिए आपको एडमिट कार्ड दिया जाएगा, आप एडमिट कार्ड और कुछ डॉक्यूमेंटेशन के साथ वहाँ पे प्रेजेंट हो गए। वहाँ पे जाओगे, फिजिकल की जो भी एक्टिविटी है, पीईटी पीएसटी वो आपसे कराई जाएगी। वहाँ पे पास आउट हो जाओगे तब जो है आपको मेडिकल के लिए शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। तो मेडिकल के लिए कैसे शॉर्ट लिस्टेड किया जाता है, डायरेक्ट आपकी ज्वाइनिंग लेटर, मतलब आपकी फाइनल रिजल्ट दी जाती है। फाइनल रिजल्ट आपकी बाई मेल आपके घर पे आती है, घर पे आएगी, उसमें जो है आपका मेडिकल डीएम और डीएमई रहता है, मेडिकल का लेटर भी रहेगा और ज्वाइनिंग लेटर भी रहेगा। तो आप उसको भरना है और जहाँ भी आपको बुलाया गया है वहाँ पे जाना है। ये आपका कोई सदर अस्पताल, सरकारी अस्पताल भी हो सकता है, कोई मेडिकल मतलब हॉस्पिटल भी हो सकता है। अब ये डिपेंड करता है कहाँ पे आपकी ज्वाइनिंग हो रही है और वहाँ की क्या व्यवस्थाएं हैं, वहाँ उस रेंज उस जोन की क्या व्यवस्थाएं हैं, ये चीज़ें देखने को मिलती है, उस स्टेट की क्या व्यवस्थाएं हैं। ठीक, वहाँ पे जाओगे, मेडिकल कराओगे, मेडिकल बहुत नॉर्मल होता है। खैर मेडिकल से रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया है, तो मेडिकल प्लेलिस्ट चेक करिएगा तो वहाँ पे डिटेल में जानकारी मिल जाएगी। फिर जैसे आप मेडिकल पास आउट हो जाते हो, वहाँ पे आपसे कुछ फॉर्म वगैरह भी भरवाया जाता है जो आपके पुलिस वेरिफिकेशन से रिलेटेड रहती है। फिर जो है चीज़ें जब सब क्लियर हो जाती है तो ज्वाइनिंग करा ली जाती है। वहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन भी रहते हैं कि आप एमटीएस चूज कर रहे हो कि हवलदार चूज कर रहे हो, क्योंकि कुछ बच्चों का रिजल्ट दोनों जगह हुआ रहता है, तो ये पहले ही आप डिसाइड कर लेते हो, फिर आप अपने हिसाब से चूज कर लेते हो। अब ज्वाइनिंग के बाद जिस दिन आपकी ज्वाइनिंग हो जाती है उस दिन से आपकी सैलरी स्टार्ट हो जाती है। अब हवलदार वाले जो हैं, इन ये लोग सोच रहे होंगे कि हम ट्रेनिंग पे भेजे जाएंगे क्या, तो नहीं। ज्वाइनिंग के बाद आप डायरेक्ट ड्यूटी पे जाओगे, मतलब कुछ व्यवहारिक प्रशिक्षण दे दिया जाता है और उसके बाद से आपसे ड्यूटी वगैरह ली जाती है। फिर आपकी जो है बैच तैयार की जाती है, फिर आपकी ट्रेनिंग पे भेजी जाती है। जैसे कि पिछली जो हवलदार की वैकेंसी आई थी उसमें जो है लड़के गए हैं तो उनकी बैच बनी हुई है और वे लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं। अब इन लोगों की ट्रेनिंग सेंटर अपनी नहीं है भाई, अपनी ट्रेनिंग सेंटर कहाँ रहेगा, तो पुलिस एकेडमी वगैरह में जाकर ट्रेनिंग करते हैं। एक मंथ की आपकी ट्रेनिंग होती है, इसी में जो है आपसे ड्रिल वगैरह, एक्सरसाइजेज वगैरह, आर्म एमुनेशन के बारे में भी बताया जाता है, सब कुछ बताया जाता है। लेकिन अभी फ़िलहाल में जो है हवलदार पोस्ट के लिए आर्म एमुनेशन मतलब हथियार, राइफल, पिस्टल, ये सब मुहैया नहीं कराया गया है, लेकिन आगामी समय में जैसे ज़रूरी होगा आपको दिया भी जाएगा, फिर से एक्स्ट्रा ट्रेनिंग देके। तो ये सारी चीज़ें होती है। तो आप लोग समझ गए कब क्या होगा। तो अभी तो जो है आपका यही चल रहा, अभी आप आपकी आंसर की आएगी, फिर रिजल्ट आएगा, रिजल्ट के बाद से जो है फिजिकल होगी, फिजिकल के बाद से जो है डॉक्यूमेंटेशन होगा, फिजिकल के समय ही आप सभी लोगों का डॉक्यूमेंटेशन हो जाता है। फिर उसके बाद से जो है आपको मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा, मेडिकली फिट हो जाएंगे, फिर उसके बाद से पुलिस वेरिफिकेशन होगा, पुलिस वेरिफिकेशन सब कुछ फिट हो जाएगा तो आपका ज्वाइनिंग लेटर आएगा, फिर आपको जाके ज्वाइनिंग करना पड़ता है। तो ये सारा प्रोसेस अभी बचा है। और ज्वाइनिंग के बाद तो आप सब कुछ समझ जाओगे, जो डायरेक्ट आप उस डिपार्टमेंट में जाओगे और उस डिपार्टमेंट के नज़दीक से नज़दीक लोगों से मिलोगे, बातें करोगे, फिर सब समझ जाओगे। आप जैसे हवलदार बने हो वैसे बगल में आपके हवलदार बैठा है तो सब कुछ वो आपको बता देगा, तो चीज़ें वहाँ पे उस तरह की नहीं रह जाएगी। तो ये सारा बात है, यही आपका प्रोसेस देखने को मिलने वाला है। तो जिन लड़कों का पेपर ठीक ठाक गया है वो भैया तैयारी में रहें, जिनका ख़राब गया है छोड़िए, दूसरी वैकेंसी की तैयारी में लगिए, मैं तो यही कहूँगा। अब लड़का लड़की सबका कट ऑफ सेम आता है, ये नहीं है कि लड़कियों के लिए अलग से कट ऑफ है, लड़का के लिए अलग से कट ऑफ है, सबका एक ही समान कट ऑफ आता है। अब हवलदार वाले जो लड़के होते हैं उनका थोड़ा सा ज़्यादा रिजल्ट दिया जाता है, फिजिकल वगैरह है ना, फिर उसमें से जो है कुछ कट ऑफ बढ़ा के और फिर से जो है रिजल्ट दिया जाता है। लेकिन हवलदार वालों के साथ एक और प्लस पॉइंट है कि जितने हवलदार में सेलेक्ट होते हैं वो एमटीएस में भी ज़रूर सेलेक्ट होते हैं। दोनों का कट ऑफ सेम ही रहता है, ये नहीं है कि ज़्यादा अंतर है, दोनों का कट ऑफ लगभग सेम रहता है, किसी किसी स्टेट में कम ही रहेगा हवलदार का, किसी किसी स्टेट में ज़्यादा रहता है। तो ये चीज़ें देखने को मिलती है। खैर ये सारी चीज़ें पता चल जाएगी, एक बार आंसर किया जाता है जो कि 25 से 27 के बीच में आपकी आंसर की आ जाएगी, फिर और ज़्यादा सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी, फिर कट ऑफ के बारे में भी बात अच्छे से किया जाएगा। कोई भी क्वेश्चन क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में पूछिए, इंस्टाग्राम पे आइए, पर्सनली भी आप जो है अपना पर्सनल क्वेश्चन पूछ सकते हो। तो अभी से लेकर ये सारा सिस्टम आपको देखने को मिलेगा आने वाले समय में, तो उसके लिए तैयार रहिए। मैं दुआ करूंगा, मैं बेस्ट विशेष दूंगा कि जो भी लड़के एग्जाम को दिए हैं सभी लोग जो हैं पूरा अंतिम चरण तक जाएं, सारे सिलेक्शन प्रोसेस को देखें, पास करें और ज्वाइनिंग लें अपना।